जय श्री कृष्णा, राधे राधे। नवरात्र के दिनों में माँ को मनाने के लिए।
मनाने के लिए बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं, लेकिन माता रानी को कुछ ऐसी वस्तुएँ हैं जो बहुत पसंद है। उनमें से है इलायची यानी हरी इलायची, कमल गट्टे के बीज और हल्दी की गांठ। ये तीन ऐसी ऐसी वस्तुएँ हैं जो आपकी हर मनोकामना को पूरी कर सकता है। लेकिन प्रयोग कैसे करेंगे, कैसे माँ को अर्पित करेंगे और कब करेंगे, आज हम बहुत सारी बातें बताएँगे, वीडियो के अंत तक बने रहें। देखिए, देवी मंडपों में चूँकि माँ के नौ अलग-अलग स्वरूपों की अलग-अलग दिनों में आराधना होती है और यदि आप विद्यार्थी हैं खासकर तो आप एक छोटा सा प्रयोग जरूर कीजिएगा। अगर आप किसी तरह की नौकरी की तलाश में हैं, करियर को बनाने को संवारने को कोशिश कर रहे हैं, सफलता नहीं मिल पा रही है, तब ऐसे में आप एक छोटा सा प्रयोग कर लें तो आपके जीवन में बस ये समझ लें कि माँ भगवती ने चाहा तो उनके आशीर्वाद से आपकी करियर संबंधी जो भी आपकी मनोकामना है वो ज़रूर पूरी होगी। तो नौकरी, रोज़गार या फिर आपके जीवन के तमाम परेशानियों से बाहर निकलने के लिए आप एक प्रयोग करें। देखिए, हर माँ के रूप के अलग-अलग पूजा विधान है, हर रूप को अलग तरीके से चीज़ें अर्पित की जाती है। लेकिन आज जो हम आपको बताने वाले हैं, इस हल्दी का प्रयोग आप किसी भी नवरात्र के किसी भी दिन कर सकते हैं। तो चलिए चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखिए, हल्दी जो है आपके भाग्य को भी संवारता है और जीवन में खुशियों को भी लौटाता है। एक सिंपल सा प्रयोग आपके हर मनोकामनाओं को पूर्ण करेगा। तो सबसे पहला प्रयोग, अगर आप चाहते हैं कि आपके नौकरी रोजगार में तरक्की हो, बरकत हो, विद्यार्थियों चाहते हैं, विद्यार्थी हैं आप, कि आपका रिजल्ट अच्छा हो, पढ़ाई में मन लगे, तो एक छोटा सा काम कीजिए। आप एक कटोरी ले लें, स्टील की भी कटोरी ले सकते हैं या आपके घर में चांदी की डिब्बी है तो ले लें, कोई दिक्कत नहीं, आपके पास जो है वही ले लें। पांच हरी इलायची, पांच कमल गट्टे के बीज और पांच हल्दी की गांठ, पीली हल्दी की गांठ, गांठ मतलब पाउडर नहीं, गांठ मतलब साबुत हल्दी। अब इन सभी चीज़ों को आप कटोरी में रखें या चांदी की डिब्बी जो भी आपके पास है या चांदी की कटोरी है उसी में रख लें। अब माँ दुर्गा के सामने इनको रख दें माँ सरस्वती का ध्यान करते हुए, क्योंकि आपने देखा होगा नवरात्र में माँ सरस्वती, माँ लक्ष्मी, गणेश जी, कार्तिकेय जी महाराज और माँ दुर्गा का भी पूजा होता है, सबका एक साथ। तो आप वहाँ पर रख दें और इसको तब तक रखिएगा। वैसे जब जैसे कि आप मान लेते हैं नवरात्र खत्म हो गया तो इसको संभाल कर आप रख लीजिए, पूजा स्थान पर ही रखिए कहीं साइड में, जब तक कि आपकी मनोकामना पूर्ण नहीं हो जाती है। अपनी मनोकामना जरूर कहिएगा और भगवती माँ जो है दुर्गा, वो आपकी हर इच्छा को पूरी करेंगी। और जब मनोकामना पूर्ण हो जाए तब आप इन सभी चीज़ों को कहीं मिट्टी में दबा दें।
वैसे तो आप ओम ऐंग ओम ओम ऐंग ओम इस मंत्र का भी जप कर सकते हैं। विवाह संबंधी कैसी भी बाधा हो, आप भगवान सूर्य को जल देते समय एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें तो विवाह की बाधाएं दूर होती है। दूसरी बात, अगर आपके जीवन में किसी भी तरह की समस्या है तो माँ दुर्गा को दो हल्दी की गांठ अर्पित कर दें। पीली हल्दी की गांठ दो ले लें और माँ को अर्पित कर दें। अब अर्पित करने के बाद पीले कपड़े या लाल कपड़े में इसको बांधकर धन के स्थान पर रख दें। धन की कमी होगी ही नहीं, धन बढ़ता चला जाएगा। बहुत सिंपल है, लेकिन इस प्रयोग को करने के बाद धन की मुश्किलें दूर हो जाती है। वैसे तो नवरात्र में अगर आप व्रत रखते हैं, फास्ट करते हैं तो हल्दी मत खाइएगा, इस बात का आपको ध्यान देना होगा, क्योंकि नवरात्र के व्रत में हल्दी नहीं खाना चाहिए अगर आप व्रत रखते हैं तो। तो ये तो थी एक सिंपल सा प्रयोग, लेकिन अब हम आपको एक छोटे-छोटे ग्यारह महाप्रयोग बताएंगे। कोई भी अपनी मनोकामना के अनुसार आप इस नवरात्र में प्रयोग कर लीजिएगा। हल्दी आपके घर में होगा, नहीं है तो 50 ग्राम का एक छोटा सा पैकेट मंगवा लीजिए, पूजा घर में रखिए। अब और दो चार पाँच खड़ी हल्दी के जो गांठ होते हैं उसको भी मंगवा लीजिएगा। देखिए, हल्दी का जो सीधा संबंध है वो बृहस्पति नामक ग्रह से है, और आपने देखा होगा कोई भी शुभ मांगलिक कार्यक्रम में हल्दी का प्रयोग जरूर होता है, क्योंकि ये शगुन भी है और दूसरा नकारात्मक ऊर्जाओं से बढ़ा बचाता भी है और सेहत भी अच्छा करता है और खूबसूरती भी बढ़ाता है। तो हल्दी का, पीला हल्दी का संबंध गुरु से है और नारंगी वाला हल्दी का संबंध मंगल से है। तो हम आपको पीले हल्दी का ही प्रयोग बताएंगे। तो जब आप पूजा करते हैं तो नियमित रूप से पूरे नवरात्र में पूरा लाइव भी आप कर सकते हैं। आप हल्दी पाउडर का यूज करें। पहले हल्दी का पाउडर एक कटोरी में लें, एक बूंद पानी डालें, उसको अपनी अनामिका उंगली यानी रिंग फिंगर में लगाइए, भगवान श्री कृष्ण को लगाएं और फिर अपनी कलाई में या फिर अपने गले में, गर्दन में लगा लें। आपका गुरु मजबूत होगा, वाणी की शक्ति बढ़ेगी, आप जहाँ जो बोलेंगे लोग आपका वेट करेंगे, आपका सम्मान बढ़ेगा। और अगर आपका पेट से संबंधित कोई भी समस्या है तो पास के किसी भी माँ दुर्गा के मंदिर में जाकर हल्दी का थोड़ा सा दान कर दे, पैकेट या पाउडर जो भी आपको सपरे। लेकिन कई बार क्या होता है, आपकी लंबे समय से मनोकामना पूर्ण नहीं हो पा रही है, तब एक छोटा सा काम करें। आपके घर के आसपास जहाँ भी पीपल का पेड़ है, आप थोड़ा सा हल्दी पाउडर को पानी में घोल लें और लेकर चले जाएं पीपल के पेड़ के नीचे। अब पीपल के पेड़ में आप इस हल्दी के घोल से पहले लिखिए अपना नाम, नाम मतलब पूरा नाम नहीं लिखना है, नाम का पहला अक्षर लिखें, या आप चाहें तो सिर्फ वहाँ पर आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय लिख दें या ओम लिख दें। अब उसके नीचे आपकी जो समस्या है, जो मनोकामना है लिखें, हल्दी से ही लिखना है। आप चाहें तो एक कटोरी में घोल लीजिए हल्दी थोड़ा सा और एक लकड़ी में थोड़ा सा रुई लगाकर उसको लेके चले जाइए, उसी की सहायता से डुबो डुबो कर लिखे, जल्दी हो जाएगा। अब इसको आप क्या करेंगे, उसके नीचे लिखिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय। पहले ओम लिख लें, फिर अपनी समस्या या मनोकामना लिखें, फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय लिखें, बिना पीछे मुड़े घर आ जाएं अपनी समस्या बोल के, आपकी मनोकामना शीघ्र ही पूरी हो जाएगी। अगर दो हल्दी की गांठ लाल कपड़े में रखकर आप इस नवरात्र के दिन में माँ लक्ष्मी को या भगवान श्री हरि विष्णु को अर्पित कर दें। लाल कपड़ा हमने इसलिए कहा क्योंकि पीला कपड़ा तो गुरु को अर्पित करेंगे, लेकिन जब आप माँ लक्ष्मी को अर्पित करते हैं तो लाल या गुलाबी कपड़ा ही यूज़ कीजिएगा, आपका धन बढ़ता चला जाएगा। और इसको भी आप वहीं पर सुरक्षित रखें। अब दीपावली के समय में इसको हम फिर बताएंगे क्या करना है। वैसे अगर आपको हमेशा डर लगता है, आपको लगता है जैसे नकारात्मक शक्ति बहुत परेशान की है, घर में भारीपन सा लगता है, बाहर तो बहुत अच्छा लगता है, तब इसका मतलब है कुछ ना कुछ तो उलझने हैं। तब अपने घर के मुख्य दरवाजे के चारों तरफ हल्दी से रेखा खींच दें। आप चाहें तो हल्दी का घोल से भी हल्का सा, एकदम हल्का सा कलर से आप बाउंड्री वॉल टाइप का बना दीजिएगा चारों तरफ से, तो नकारात्मक शक्तियां प्रवेश नहीं करेंगी। अगर जीवन में ज़्यादा मुश्किल हो तब एक लाल कपड़े में थोड़ा सा चावल ले लें, उसमें दो हल्दी की गांठ, एक सिक्का रखें और थोड़ा सा दुर्वा घास रखें। अब इस कपड़े को पोटली बना दें। अगर लाल कपड़ा नहीं तो पीला कपड़ा भी ले सकते हैं। पोटली की तरह बना लें और इसको अपने किचन में कहीं छुपा कर रख दें। पूरे साल आपके किचन में माँ अन्नपूर्णा का वास रहेगा और आपके जीवन में किसी तरह की कोई कमी नहीं होगी। तो माँ अन्नपूर्णा को मनाने के लिए, धन की बरकत के लिए एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा। ज़्यादा चावल नहीं लेना है, थोड़ा सा लीजिए, अब दो चार पाँच चुटकी उसी में हो जाएगा। अगर आपको बुरे सपने आते हैं तो हल्दी की गांठ मौली धागा से लपेट कर आप अपने तकिए के नीचे रख सकते हैं। छः महीने में चेंज कीजिएगा, किसी भी तरह का सकारात्मक प्रभाव आता रहेगा, नकारात्मक प्रभाव दूर हो जाएगा। आपके घर में छोटे बच्चे हैं, उनके भी तकिए के नीचे रख सकते हैं। वैसे तो एक चुटकी हल्दी अगर आप भगवान गणेश को पूरे नवरात्र में अर्पित करें तो विवाह संबंधी बाधाएं दूर होती है। अगर आप की कोई ऐसी विशेष मनोकामना है, संतान की, घर की, धन की, जो भी गुरु दे सकते हैं वो ऐसी कोई मनोकामना है, तब एक चुटकी हल्दी आप एक कागज़ में पुड़िया बनाकर श्री हरि माँ लक्ष्मी के तस्वीर के पीछे छिपा कर रख दें तो मनोकामना पूर्ण हो जाती है। पूरे नवरात्र में एक छोटा सा काम कीजिएगा, पानी में एक चुटकी हल्दी घोल लें, पानी एक कटोरी में ले लें या लोटे में ले लें। अब इसको पूरे घर में रोज छिड़किए, नहाकर नहाने के बाद और फिर पूजा कीजिए। निगेटिव एनर्जी नहीं आएगी, आपका पूजा पाठ में मन लगेगा, चीज़ें आपके पक्ष में आएंगी, किसी भी तरह का कोई टेंशन से आप बचे रहेंगे। तो हल्दी के प्रयोग से जीवन में संपन्नता आती है, नकारात्मकता दूर होती है, इसीलिए हल्दी का, हल्दी से हवन भी, यज्ञ भी होता है।
और हल्दी की माला से अगर आप इस नवरात्र में मंत्र जपते हैं माँ लक्ष्मी की, तो जीवन में धन लक्ष्मी बढ़ेगा। अगर हल्दी और चावल, चावल यानी कि जैसे कि चावल थोड़ा सा भिगो लें आधा घंटा, अब इसको पीस लें, इसमें हल्दी पाउडर मिलाकर इसका पेस्ट बन जाएगा गाढ़ा सा। और इसको छः पूजा या फिर नवरात्र में कभी भी किसी भी दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे पर बाहर की तरफ से स्वस्तिक बना दीजिएगा, या तो ऊपर या फिर दोनों साइड दीवार के चौखट के साइड में, और स्वस्तिक के दोनों तरफ दो खड़ी रेखाएं जरूर डालिएगा। ये स्वस्तिक को बांधता है, लक्ष्मी को स्थिर करता है। आप देखिएगा बरकत भी होगी, धन भी आएगा, सुकून भी आएगा और इस नवरात्र में maadurga की कृपा से खुशियां लौट आएंगी, जिसकी आप हकदार हैं, जो आपसे निराश हो चुके हैं जहां से, वो भी आ जाएगा। धन्यवाद। हम।